Welcome back to the channel guys. So today we'll be studying about another important topic in research that are research ethics. Research ethics हमारे सैम्पलिंग के बाद का नेक्स्ट टॉपिक है, जैसे कि आप अपने ugcnet के सिलेबस में भी देख सकते हैं। So when we talk about ethics, तो एथिक्स से आप क्या समझते हो, एथिक्स का मतलब क्या होता है, या मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि एथिक्स वर्ड आप कहाँ यूज़ करते हैं। ठीक है, तो एथिक्स क्या है? एथिक्स होते हैं सिंपली ये कुछ मॉरल प्रिंसिपल्स होते हैं या कुछ सेट ऑफ गाइडलाइंस होती हैं जो हमें दी जाती हैं when we perform something, when we do a certain behaviour और when we live in a society. तो हमें एथिकल गाइडलाइंस को दिमाग में रखते हुए ही रहना होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप किसी कॉलेज में जाते हो तो वहाँ के कुछ रूल्स रेगुलेशंस आप फॉलो करते हो तो वो वहाँ के एथिक्स हो गए। ठीक है, जब आप किसी नए इंस्टीट्यूट में पढ़ाने जाते हो या जॉब परस्यू कर रहे होते हो तो जॉब के दौरान भी आपको कुछ पर्टिकुलर मॉरल गाइडलाइंस फॉलो करनी होती हैं, उनके हिसाब से चलना होता है। सो दीज़ आर एथिक्स। ठीक है, तो एक बार हम डेफिनेशन के तौर पे देख लेते हैं कि एथिक्स क्या है। रिसर्च एथिक्स की अगर हम बात करें तो रिसर्च एथिक्स में वो सारे प्रिंसिपल्स आते हैं जो रिसर्च एक्टिविटीज़ के दौरान किए जाते हैं। ठीक है, चाहे फिर उसमें रिसर्च डिज़ाइन हो, चाहे रिसर्च का इम्प्लीमेंटेशन हो, एम्पैथी हो टुवर्ड्स द सोसाइटी या फिर हमारे सब्जेक्ट्स दूसरों के प्रति, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारे रिसर्च एथिक्स का पार्ट होती है। But the major definition is this one which we say that research ethics is a set of guidelines जो सपोर्ट करे रिसर्चर को to do the research carefully. ठीक है, ये कुछ ऐसी गाइडलाइंस हैं जो रिसर्चर को सपोर्ट करती हैं ताकि वो रिसर्च को केयरफुली कर पाए। And it also defines the conduct norms that distinguish between right और रॉन्ग। तो कोई भी चीज़ सही है गलत है, आप जब भी कोई रिसर्च परफॉर्म कर रहे हो उस दौरान आप क्या सही चीज़ें कर रहे हो क्या गलत चीज़ें कर रहे हो, वो सारी चीज़ें जो हैं आपकी रिसर्च एथिक्स में आती हैं। ठीक है, research ethics are few moral principles जो रिसर्चर को फॉलो करने होते हैं रिसर्चिंग के दौरान, ताकि वो एक साइंटिफिक कॉम्पिटेंस को फुलफ़िल कर पाए और सबसे बेस्ट रिजल्ट्स डिलीवर कर पाए। ठीक है, एथिक्स हमेशा ही प्रमोट करता है किसको, एक वैल्यू को जो कि कलेक्टिव वर्क के लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, now these are five basic research ethics. वैसे तो बहुत सारे रिसर्च एथिक्स होते हैं, बट जो हमारे सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है तो I will be teaching you only those. First of all is the research merit और integrity, second is justice, then non maleficence, beneficence and respect. ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा इनको डिस्कस करते हैं। रिसर्च मेरिट या इंटेग्रिटी का मतलब क्या है? इंटेग्रिटी का मतलब होता है honesty. Integrity means honesty. Honesty का मतलब है कि आपको बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट रहना है अपने रिसर्च में, ठीक है, चाहे फिर वो अपने रिसर्चर्स के साथ हो, चाहे फिर वो अपने को वर्कर्स के साथ हो, ठीक है। एक ट्रांसपेरेंसी या एक क्वालिटी को इंश्योर करते हुए चलना है जब भी आप रिसर्च करते हो, ठीक है। फिर आता है जस्टिस। जस्टिस का मतलब क्या है कि आप बिल्कुल नॉन डिस्क्रिमिनेट होके और आप बिल्कुल जस्टिफाई करो जब भी अपने रिजल्ट्स दो, तो आपको पार्टिसिपेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको जस्टिस देना है। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई इंटरवेंशन उनको दे रहे हो, ठीक है, तो इसका मतलब आप उनका टाइम भी ले रहे हो कहीं ना कहीं, ठीक है। तो you can you know just pay something to them, या फिर आप उनको कुछ ऐसा फेवर कर सकते हो जो कहीं ना कहीं वो उनको एक पे बैक मिले इस तरीके से कि हाँ उन्होंने आपका रिसर्च का हिस्सा बने हैं, वो कहीं ना कहीं आपकी हेल्प करी है, तो उनको एक जस्टिस मिलना चाहिए, ठीक है। Then comes non maleficence, जिसका मतलब है कि आपको किसी भी तरीके का कोई हार्म नहीं पहुंचाना अपने पार्टिसिपेंट्स को, be it the animal participants और human participants. Second comes, fourth comes the beneficence. Beneficence means when we say that we have the guided compassion and good for the participant. Basically आपको अच्छा करना है पार्टिसिपेंट्स का, ठीक है, आपको अच्छा करना है सोसाइटी का। आप जो भी रिसर्च कर रहे हो उसमें आपको अच्छाइयाँ बढ़ानी है और बुराइयाँ कम करनी है, ठीक है। And last is the respect, respect towards the participants और respect towards your co workers also, ताकि आपके जो भी बिलीव्स हैं, वैल्यूज़ हैं, वो इस तरीके से रहें कि लोग उनको देखें, लोग उनसे समझें, लोग उनको एक तरीके से इंस्पायर हों उनसे, ठीक है। तो आपको रिस्पेक्ट बनाए रखनी है, ठीक है। Now we will discuss in थोड़ा सा एग्जाम्पल्स के साथ। फर्स्ट हमने पढ़ा इंटेग्रिटी। इंटेग्रिटी का मतलब होता है जब हम ऑनेस्टी इंश्योर कर रहे हैं, जब हम सिंसियरली अपना काम कर रहे हैं रिसर्च में, और इसमें हम हर तरीके का वो अग्रीमेंट, वो प्रॉमिस फुलफ़िल करते हैं जो हमने करा था स्टार्टिंग में, रिसर्च की स्टार्टिंग में अपने पार्टिसिपेंट्स को या अपने को वर्कर्स को, ठीक है। साथ ही हमें इंटेग्रिटी में ये भी याद रखना है कि हमें किसी भी तरीके का कोई भी फॉल्स एक्सपेक्टेशंस नहीं क्रिएट करना या फॉल्स प्रॉमिसेस नहीं बनाने। फॉर एग्जांपल अगर आपको वेट लॉस पे कोई इंटरवेंशन देना है तो आप उनको ये नहीं बोलोगे कि आप एक, एक महीने में उनका बीस पच्चीस किलो वज़न कम कर दोगे, ठीक है। आप उनको ये नहीं बोलोगे कि उनका कोई भी लूज़ मसल नहीं होगा, ठीक है, लूज़ फैट नहीं होगा, लूज़ स्किन नहीं होगा। तो आपको इस तरीके के कोई भी फेक प्रोमिसेस नहीं करने हैं अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ। सेकंड आता है हमारा इन्फॉर्म्ड कंसेंट। इन्फॉर्म्ड कंसेंट का मतलब क्या है कि कोई भी पर्सन, चाहे वो नोइंगली, वॉलेंटरली और इंटेलिजेंटली अपने सूझबूझ, अपनी पूरी समझ के साथ जब कोई आपके, आपकी रिसर्च में पार्टिसिपेट करता है, that is called as the informed consent. अब ये इन्फॉर्म्ड कंसेंट जो होता है ये ऑटोनॉमस राइट होता है किसी भी इंडिविजुअल का कि वो पार्टिसिपेट करना चाहता है रिसर्च में या नहीं करना चाहता, ठीक है।
You can not force any participant, साथ ही you can not also you know just force him to stay in your research. अगर वो ड्रॉप आउट करना चाहता है तो उसमें भी उसका अपना खुद का ऑटोनॉमस डिसीजन होता है, ठीक है। फिर आता है हमारे पास बेनिफिसेंस। बेनिफिसेंस का मतलब मैंने जैसे आपको ऊपर बताया कि आपको मैक्सिमाइज़ करने हैं बेनिफिट्स पार्टिसिपेंट्स के एंड एथिकल ऑब्लिगेशंस को आपको मैक्सिमाइज़ करते हुए पूरा बेनिफिट लेकर आना है, ठीक है। एंड साथ ही कोशिश करनी है कि जितना भी हार्म हो वो कम से कम हो, ठीक है। तो पार्टिसिपेंट का आपको अच्छा सोचना है, आपको रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से सोसाइटी का अच्छा सोचना है और बेनिफिट्स को इंक्रीज़ करना है। फिर आता है हमारे पास नॉन मैलिफिसेंस या फिर प्रोटेक्टिंग दी सब्जेक्ट और ह्यूमंस, ठीक है। नॉन मैलिफिसेंस का मतलब होता है जहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि किसी भी तरीके का कोई हार्म नहीं पहुँचाना, ठीक है, मिनिमाइज़ करना है हार्म को या रिस्क को हार्म के, ठीक है। देन कम्स कॉन्फिडेंशियलिटी। तो जब भी हम रिसर्च की बात करते हैं we also talk about to be you know to be taken care of the confidential things that are taken और that are that are being involve in the research things. तो आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन को प्रोटेक्ट करके रखना है, पर्सनल रिकॉर्ड्स को आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल और छुपा के रखना है, किसी से भी किसी भी तरीके की कोई भी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज आपको नहीं करनी है। उसके बाद आता है नॉन डिस्क्रिमिनेशन। नॉन डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या है, जब हम अवॉइड कर रहे हैं किसी भी तरीके का discrimination that is based on the age, sex, race, ethnicity या कोई भी और फैक्टर हो, तो उस दौरान आपको, अ, डिस्क्रिमिनेशन को बिल्कुल अवॉइड करना है अपनी रिसर्च में, ठीक है। ये नहीं कि आपने पार्टिसिपेंट्स लिए एक पर्टिकुलर ग्रुप के और वहाँ पे आप देख रहे हो कि अगर मेल्स हैं तो मैं मेल्स के साथ तो ऐसा करूँगा बट फीमेल्स को मैं ऐसे साइड कर देता हूँ, ठीक है। तो या तो आप ऐसी रिसर्च कंडक्ट ही मत करो, अगर आप इतने ही ज़्यादा मेल ऑब्सेस्ड हो तो आप सिर्फ मेल्स पे रिसर्च करो, you don't need to you know involve females in your study. But अगर आप करते हो, या ये मैंने आपको जस्ट एक एग्जाम्पल दिया है, कोई भी एग्जाम्पल हो सकता है ऐसे, ठीक है। तो आपको अगर इंक्लूड करना है एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन सैम्पल को, तो वैसे ही आपको उस, उस सैम्पल में सबके साथ नॉन डिस्क्रिमिनेशन बनाए रखना है, ठीक है। लास्ट आता है हमारे पास जस्टिस। जस्टिस का मतलब क्या है, जहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं बेनिफिट्स एंड बर्डन्स फेयरली। अगर कोई बेनिफिट हुआ है आपकी रिसर्च के साथ तो भी आप उसे अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करो इन बेनिफिट्स को सब में, एटलीस्ट अपने सैम्पल या अपने पार्टिसिपेंट्स में तो करो ही करो, ठीक है। और साथ ही अगर आपको किसी भी तरीके का कोई बर्डन है तो आप अपने को वर्कर्स को भी वो बर्डन शेयर कर सकते हो या वो प्रॉब्लम्स, अ, उनके साथ भी शेयर कर सकते हो, ताकि आपको सिर्फ अकेले ही ना करना पड़े सब कुछ। एक जस्टिस के साथ हर इंसान को हर चीज़ मिलनी चाहिए, ठीक है। सो, इसी के साथ हमारा रिसर्च एथिक्स का जो टॉपिक है वो ख़त्म होता है। आई होप आपको ये सब क्लियर, क्लियरिटी हुई होगी एथिक्स को लेके, बिकॉज एथिक्स को लेके काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं। So these were the major ethics जो कि हमें फॉलो करने होते हैं while performing our scientific research.
Thank you so much for watching the video. Do like and subscribe my channel. Thank you.